Hello everyone, welcome to mechanical bro. आज हम डिस्कस करेंगे TYPES OF WELDING JOINT और उसके सिंबल के बारे में। देखेंगे कि कितने टाइप के वेल्डिंग जॉइंट होते हैं और उसके SYMBOLS देखेंगे कि कौन-कौन से SYMBOLS होते हैं किस किस वेल्डिंग जॉइंट के। तो सबसे पहले हमारे पास है फिलेट वेल्ड, या इसको हम बोलते हैं फिलेट जॉइंट। तो फिलेट वेल्ड क्या होता है देखते हैं हम। फिलेट वेल्ड, तो फिलेट वेल्ड क्या होता है, हम दो वर्क पीस होते हैं, उन दोनों को परपेंडिकुलरली जोड़ते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे वर्क पीस है दो, एक ये है, ये सेक्शनल व्यू है, साइड व्यू है। एक वर्क पीस ये है, दूसरा वर्क पीस इसके नीचे लगा होता है, इसके ऊपर परपेंडिकुलर होता है। अब इन दोनों वर्क पीस को हमको जोड़ना है तो हम फिलेट वेल्ड का यूज़ करते हैं। फिलेट वेल्ड में क्या होगा, एक लाइन में हम वेल्डिंग करते हैं कुछ इस तरीके से, इसको जोड़ देंगे पूरा का पूरा। तो ये होता है हमारा फिलेट वेल्ड। इसका जो सिंबल है उसको हम ट्रायंगल से रिप्रेजेंट करते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल से, कुछ इस तरीके से। तो ये था हमारा फिलेट वेल्ड, समझ में आ गया। नेक्स्ट जो है हमारा स्क्वायर बट जॉइंट है। तो स्क्वायर बट जॉइंट, तो मैंने बताया आपको बट जॉइंट क्या होता है। बट जॉइंट होता है हमारे पास दो वर्क पीस होते हैं, इन दो वर्क पीस को हमको जोड़ना है, एक ये है और एक ये है। तो इन दोनों वर्क पीस को हमको जोड़ना है कुछ इस तरीके से। ये हमारा एक वर्क पीस है, ये दूसरा है, इन दोनों को जोड़ना है। तो हम क्या करेंगे, इसको हीट करेंगे और जोड़ देंगे आपस में। तो कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पर एक जॉइंट फॉर्म हो जाता है। इस टाइप के जॉइंट को हम बोलते हैं बट जॉइंट। ये बट जॉइंट जो है वो काफ़ी टाइप के होते हैं। स्क्वायर बट जॉइंट होता है, वी बट जॉइंट होता है, डबल यू बट जॉइंट होता है, डबल बी होता है। तो हम इसको डिस्कस कर लेते हैं और डायग्राम देख लेते हैं कि कैसे उसको बनता है और उसके SYMBOLS जो है वो क्या-क्या SYMBOLS होते हैं बट जॉइंट के। तो सबसे पहले हमारा यहाँ पर है square, square, square butt joint, square butt. तो स्क्वायर बट बोल लिख देते हैं इसको। क्या होगा, हमारे पास दो वर्क पीस होंगे कुछ इस तरीके से। एक ये है हमारे पास, ये वर्क पीस ये है एक, दूसरा यहाँ पर ये है। तो यहाँ पर जो स्क्वायर बट में होगा, जो वेल्डिंग करेंगे हम स्क्वायर शेप में करेंगे। तो ये जो शेप यहाँ पे फॉर्म होगी जो वेल्डिंग की, वो स्क्वायर शेप में होगी, तो इसीलिए इसका नाम पड़ गया स्क्वायर बट जॉइंट। तो ये हमारा स्क्वायर बट जॉइंट, इसको हम देख लेते हैं कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। सिंबल का जो उसका सिंबल है वो, वो पाई की फॉर्म में होता है कुछ इस तरीके से। एक आर्क लगी होती है और ऐसे करके हमारा जो है ये सिंबल होता है स्क्वायर बट का। अब नेक्स्ट जो है वो है हमारा V joint, single V joint. तो सिंगल वी वेल्ड बोलते हैं, single V butt, butt joint है। तो क्या होगा, हमारे पास दो वर्क, वर्क पीस होंगे और ये स्क्वायर में था, यहाँ पे वी शेप में होगा, तो कुछ इस टाइप में। तो ये हमारे पास वर्क पीस एक ये है इसको थोड़ा सा मैं टिल्ट कर देता हूँ, यहाँ पे इसको मोड़ देता हूँ एंगल से, और दूसरा वर्क पीस हमारे पास ये है। तो ऐसे वर्क पीस को जोड़ने के लिए हमारे पास सिंगल वी बट का यूज़ होता है। तो सिंगल वी बट में क्या होगा, यहाँ पर जो है वेल्डिंग हो जाएगी पूरे की पूरी। तो इस टाइप के जॉइंट को हम बोलते हैं सिंगल वी बट जॉइंट। और इसका जो सिंबल होता है उसको हम वी बनाते हैं और ऊपर एक आर्क लगा देते हैं, कुछ इस टाइप में इसका सिंबल होता है। नेक्स्ट हमारा ये सिंगल था, ये अब डबल आएगा, डबल वी जॉइंट या डबल बट जॉइंट बोलते हैं इसको, double double V butt joint, double V butt joint. तो इसको कैसे दिख-, बनाते हैं या कैसे दिखता है ये, उसको भी देख लेते हैं। ये हमारे पास दो वर्क पीस होंगे, एक ये होगा इस तरीके से और दूसरा ये होगा। इन दोनों को हमको जोड़ना है डबल वी बट से। तो डबल वी बट से क्या होगा, यहाँ पर जो शेप बनेगी वो we type की बनेगी, कुछ इस टाइप में। एक ही ऊपर बनेगा वी और एक नीचे बनेगा, कुछ इस टाइप में जो है हमारा बट जॉइंट जो है वो बनता है। यहाँ पर जो है ये पूरा का पूरा मेटल है। तो ये हमारा डबल वी बट जॉइंट। इसका जो सिंबल है वो क्या होता है, एक्स बना होता है और ऊपर से आर्क लगी होती है और नीचे आर्क लगी होती है। तो ये जो सिंबल है हमारा डबल वी बट जॉइंट का सिंबल है। नेक्स्ट है हमारा यू वी, ओ सॉरी ये तो वी था, सिंगल यू बट। तो सिंगल यू बट का हम देख लेते हैं, ऊपर ये मिटा देता हूँ मैं, सिंगल यू बट। तो यहाँ पर जो था वो वी बन रहा था, यहाँ पर जो है वो यू बनेगा। तो दो वर्क पीस है हमारे कुछ इस टाइप, इस टाइप में, और एक यहाँ पर ये है, तो हल्का सा कुछ ऐसा है। ये दो वर्क पीस हैं, इन दोनों वर्क पीस को हमको जोड़ना है सिंगल यू बट से। तो यहाँ पर जो शेप बनेगी यू शेप बनेगी और यू शेप में ये जो है वो जुड़ जाएगा। तो ये जो है इसको ऐसे टाइप के जॉइंट को हम बोलते हैं सिंगल यू बट जॉइंट. और ये जो इसका जो सिंबल है वो कैसा होता है, यू बना होता है और ऊपर एक आर्क लगी होती है। तो ये सिंपल सा जो इसका था सिंबल वो समझ में आ गया। ये तो सिंगल था, अब आएगा डबल यू बट। तो डबल यू बट का भी देख लेते हैं एक बार। Double U butt, double U butt में क्या होगा, या सिंगल था तो डबल में क्या होगा, ऊपर भी यू होगा नीचे भी यू होगा। तो ये दो वर्क पीस हमारे दो वर्क पीस हैं कुछ इस टाइप में, और यहाँ पर जो है वो डबल यू बनेगा कुछ ऐसा। ये जो है ये डबल यू बट जॉइंट है और यहाँ पर जो है ये हमारा मेटल होता है। तो इस टाइप के जॉइंट को हम बोलते हैं डबल यू बट जॉइंट. और इसका जो सिंबल है वो यू ऐसे होता है, ऊपर और नीचे यू होता है और इसको हम एक आर्क से कट करते हैं ऊपर और नीचे दोनों से। तो ये सिंबल जो है वो कुछ इस तरीके से बनेगा। ये डबल यू बट था। नेक्स्ट जो है हमारा स्टड वेल्ड है। तो स्टड वेल्ड क्या होता है, तो स्टड वेल्ड भी देख लेते हैं। स्टड वेल्ड। स्टड वेल्ड में क्या होगा, हमारे पास वर्क पीस होते हैं, दोनों वर्क पीस को हम परपेंडिकुलरली वेल्ड करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास ये हॉरिजॉन्टल है वर्क पीस, इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर वर्क पीस होगा कुछ इस टाइप में। इन दोनों वर्क पीस को हमको जोड़ना है, तो इसके लिए हम स्टड वेल्ड का यूज़ करेंगे अच्छे से जोड़ने के लिए। तो यहाँ पर इस पूरी लाइन में वेल्डिंग कर देंगे और इस पूरी लाइन में वेल्डिंग कर देंगे। तो इस टाइप के जॉइंट को हम बोलते हैं स्टड वेल्ड। और इसका जो सिंबल है वो है हमारा परपेंडिकुलर लाइन होती है और हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, तो एक दूसरे के जो है परपेंडिकुलर है। तो सिंपल सी चीज़ है, स्टड वेल्ड समझ में आ गया। नेक्स्ट जो है वो है स्पॉट वेल्ड। स्पॉट वेल्ड क्या होता है? तो स्पॉट वेल्ड है, ये स्पॉट वेल्डिंग से बनता है। स्पॉट वेल्ड, स्पॉट वेल्डिंग से जो है स्पॉट वेल्ड बनता बनता है। दो वर्क पीस होते हैं, इसको हम किसी एक स्पॉट पे जोड़ते हैं। एक ये है हमारे पास, दूसरा वर्क पीस ये है। तो इन दोनों वर्क पीस को हमको एक स्पॉट पे जोड़ना है, एक पॉइंट पे जोड़ना है। तो ऐसे वेल्डिंग जॉइंट को, वेल्ड वेल्डेड जॉइंट को हम बोलते हैं स्पॉट वेल्ड। और इसका जो सिंबल होता है वो होता है कुछ इस तरीके से। ये हमारी लाइन होगी एक, और ऐसे ही बन जाएगा। ये जो सिंबल है हमारा कुछ इस तरीके से बनेगा। तो ये था हमारा स्पॉट वेल्ड। नेक्स्ट जो है वो है सीम वेल्ड। तो इसको मैं मिटा देता हूँ, पर भी पूरा ही मिटा देता हूँ। <clears throat> ये चीज़ समझ में आ गई, नोट भी कर लिया होगा अगर आपको नहीं पता तो। बुक में दे रखे हैं वैसे सारे के सारे, अगर नहीं दे रखे हैं जिसके पास बुक नहीं तो मैं उसी के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है बचा seam weld. Seam weld, seam weld भी हमको पता है, मैंने सीम वेल्डिंग बताई, स्पॉट वेल्डिंग बता चुका हूँ। सीम वेल्ड जो है वो सीम वेल्डिंग से बनता है। तो क्या होगा यहाँ पर हमारे पास दो वर्क पीस होंगे, प्लेट्स होती हैं, एक्चुअली ये प्लेट होती हैं, और एक यहाँ पर एक वर्क पीस कुछ इस तरीके से हमको जोड़ना है। तो यहाँ पर जो वेल्ड फॉर्म होगा इस पर, इस जगह पर, तो इस जगह पर ऐसा जो ऐसा जो वेल्ड होता है इसको हम बोलते हैं सीम वेल्ड। ठीक है, तो ये जो है सीम वेल्ड है। और इसका जो सिंबल है, सिंबल जो सिंपल सा सिंबल होता है इसका, यहाँ पे एक्स होता है, फिर से एक एक्स होता है, फिर से एक एक्स होता है। तो ऐसे कंटिन्यूस जो है इसकी, इसका जो सिंबल है वो समझ में आ गया। नेक्स्ट है हमारा backing strip. Backing backing strip, backing strip में क्या होगा, हमारे पास वर्क, वर्क पीस होता है, दो वर्क पीस होते हैं, एक ये है और दूसरा ये है। तो इन दोनों वर्क पीस को हमको वेल्ड करना है, तो हम बैकिंग स्ट्रिप की हेल्प से भी वेल्ड कर सकते हैं। तो क्या करेंगे, हम वेल्ड करेंगे कुछ इस टाइप में, इस टाइप में हमको इसको वेल्ड कर देते हैं। इस टाइप के जॉइंट को हम बोलते हैं बैकिंग स्ट्रिप जॉइंट या बैकिंग स्ट्रिप वेल्ड बोलते हैं। और इसका जो सिंबल है वो सिंपल सिंबल होता है पैरेलल लाइंस का। तो ये थे कुछ वेल्डिंग जॉइंट्स और वेल्डिंग के symbol. एक इम्पोर्टेंट है, पेपर में भी काफ़ी बार आते हैं। तो thank you ये वीडियो देखने के लिए, और वीडियोस के लिए आप मैकेनिकल ब्रो को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.